हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज है 19 फरवरी 2024 से Chhattisgarh से जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर बनते हैं उसको इस video में हम देखेंगे। और साथ ही इस video का पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। हाल ही में चर्चित फूलपाड़ जलप्रपात किस जिले में स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, दंतेवाड़ा, बस्तर, नारायणपुर, महासमुंद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। अब दंतेवाड़ा की बात आई है तो दंतेवाड़ा के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे, जिला मुख्यालय दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा दक्षिण बस्तर दंतेवाड़ा। दंतेवाड़ा डंगनी संगनी नदी के किनारे बसा है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि डंगनी संगनी नदी के किनारे कौन सा जिला बसा है, तो दंतेवाड़ा बसा है। लौह अयस्क क्षेत्र बैलाडीला उन्नीस सौ अड़सठ से प्रारंभ प्रारंभ किया गया है। किनके द्वारा यहाँ पर लौह अयस्क किया जाता है, तो एनएमडीसी के द्वारा। ठीक है, खनन किसके द्वारा किया जाता है, तो एनएमडीसी के द्वारा खनन प्रारंभ विशाखापट्टनम बंदरगाह द्वारा किया जाता है। और यहाँ का जो लौह अयस्क है जापान को निर्यात किया जाता है। हेमेटाइट किस्म की टीन अयस्क भंडारण है बरचेली, न्यूरेलियम भंडारण बरचेली। यहाँ से क्या है तो टीन और न्यूरेलियम की भंडारण है। दंतेश्वरी मंदिर का निर्माण काकतीय अमनदेव, ठीक है, अमनदेव द्वारा करवाया गया है। बासुर छिंदक नागवंशी का शासक की शासकों की राजधानी रही है। प्रसिद्ध मंदिर मामा भांजा मंदिर, बत्तीसवां मंदिर, चंद्रतीतेश्वर मंदिर, ये कहाँ है, तो सब ये दंतेवाड़ा में स्थित है। बोधघाट परियोजना इंद्रावती नदी पर प्रस्तावित है। राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच एक सौ तिरसठ ए सबसे छोटा राजमार्ग है। इस क्वेश्चन से आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। World karate champion Fujairah UAE में चयनित हुआ है। ठीक है, कराटे चैंपियन में किसका चयनित हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, सविता लहरे, स्नेहा बंजारे, सुमन रत्नाकर, ममता चंद्राकर। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, स्नेहा बंजारे का। ठीक है, किसका चयन हुआ है? यह कहाँ होगा? तो यूएई में होगा, ठीक है, वर्ल्ड कराटे चैंपियन के लिए। अब स्नेहा बंजारे किस जिले से संबंधित है? तो यहाँ कोरबा जिले से संबंधित है। अब कोरबा जिले की बात आई है तो कोरबा जिले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे, जिला मुख्यालय कोरबा, मातृत्व जिला बिलासपुर, बिलासपुर से पृथक करके कोरबा जिले का निर्माण किया गया है। कोरबा हसदो नदी के किनारे बसा है। उद्गम कोरिया जिला रामगढ़ कैमूर पहाड़ी से हुआ है। मुख्य चट्टान तो गोंडवाना क्रम की चट्टान है। ट्रैप मुख्य खनिज कोयला भंडारण क्षेत्र कुसमुंडा, गेवरा, दीपका, ठीक है। कोरबा सबसे बड़ी मशीनीकृत कोयला खदानें कहाँ हैं? तो कोरबा जिले में स्थित है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। बॉक्साइट भंडारण क्षेत्र पुटका पहाड़, पवन खेड़ा, केतरा पहाड़, यहाँ से क्या प्राप्त किया जाता है? तो बॉक्साइट प्राप्त किया जाता है। मुख्य जनजाति कंवार यहाँ पर निवास करते हैं, कोरबा कंवार यहाँ पर निवास करते हैं। उद्योग एनटीपीसी कोरबा उन्नीस सौ तिरासी, विद्युत उत्पादन क्षमता कितना है उसका? तो छब्बीस सौ मेगावाट है। बालको कोरबा दो हज़ार एक में संयुक्त उपकरण स्टरलाइट कंपनी, स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ, उत्पादन क्षमता उन्नीस सौ पचहत्तर से प्रारंभ हुआ। श्याम प्रसाद मुखर्जी ताप विद्युत गृह पूर्व में कितना था? तो पाँच सौ मेगावाट विद्युत उत्पादन क्षमता था। मुख्य नदी परियोजना हसदेव बांगो परियोजना स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ चौरानवे में विद्युत उत्पादन माचाटोली कोरबा एक सौ बीस मेगावाट। विशेष chhattisgarh की पहली महिला सांसद मिनी माता के नाम पर इस योजना का नामकरण मिति मिनी माता बांध रखा गया, ठीक है। प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध, प्रदेश का सबसे ऊंचा बांध कितने मीटर है? तो यहाँ सतासी मीटर ऊंचा है। प्रमुख पर्यटन ऐतिहासिक क्षेत्र देखते हैं। तुमार chhattisgarh में कलचुरियों की प्रथम राजधानी रही है। पाली पाड़वंशी शासकों की राजधानी। प्राचीन शिव मंदिर जलालदेव प्रथम द्वारा इसका जीर्णोद्धार करवाया गया। छुरी कोसाई कलचुरी शासक की बाहेंद्र प्रसाद की राजधानी रही है। चैतुरगढ़ chhattisgarh का कश्मीर, ये भी क्वेश्चन काफी बार पूछा जा चुका है। कलिंग द्वारा महर्षि मर्दानी माता महामाया मंदिर कहाँ है? तो कोरबा में स्थित है। लाफागढ़ chhattisgarh का चित्तौड़। कुदुरमाल कबीरपंथियों का पवित्र स्थल मुक्तमणि साहब के द्वारा स्थापित किया गया है। इस क्वेश्चन से अभी आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
1500 साल पुरानी भगवान बुद्ध की प्रतिमा किस जिला से प्राप्त हुई है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, कोंडागांव, सक्ती, रायगढ़, धमतरी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, कोंडागांव जिले से प्राप्त हुआ है। अब कोंडागांव जिले की बात आई है तो कोंडागांव के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। स्थापना 2012, मुख्यालय कोंडागांव। कोंडागांव नारंगी नदी के किनारे बसा है। केशकाल घाटी Chhattisgarh का सबसे बड़ा विभाजक पर्वत है, जिसमें कुल कितने हैं तो 12 मोड़ स्थित है। तेलिन माता मंदिर यहीं पर स्थित है। कोंडागांव काष्ठ शिल्प के लिए प्रसिद्ध है और कोंडागांव को शिल्पग्राम की संज्ञा दी जाती है। धातु शिल्प, खड़वा कला, कलाकार जयदेव बघेल की राजधानी रही है। Chhattisgarh के सभी जिलों में सर्वाधिक लिंगानुपात किसका है तो कोंडागांव जिले का स्थित है। केशकाल एवं उदरवादी में बॉक्साइट की भंडारण क्षमता है। इस क्वेश्चन भी आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के मुताबिक राज्य की प्रति व्यक्ति आय कितनी है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, एक लाख पच्चीस हजार दो सौ रुपये, एक लाख सैंतालीस हजार तीन सौ इकसठ रुपये, दो लाख पचास हजार सौ रुपये, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, एक लाख एक लाख सैंतालीस हजार तीन सौ इकसठ रुपये है। कौन सा सर्वेक्षण में? तो दो हजार बाईस तेईस के सर्वेक्षण में। ठीक है, ये video आप लोग को कैसा लगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि मेरे इस video से यदि आपको हेल्पफुल मिला हो तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, like share comment. Thanks for watching INDIAGARH.